मात्र तीन दिन के लिए सिर्फ ये एक चीज़ पानी में उबाल कर पी लीजिए, इससे आपको कई सारी गंभीर समस्याओं में बहुत सारे लाभ मिलेंगे। जैसे कि ये किडनी को Detox करेगा, इसके अलावा आपके लीवर की सफाई करेगा, आंतों की सफाई करने में मदद करेगा। यूरिन इन्फेक्शन है अगर आपको तो उसमें आपको काफ़ी लाभ मिलेंगे। पथरी की समस्या है किडनी में तो ये समस्या भी आपकी दूर हो जाएगी, मात्र 10 दिन में पथरी टूट कर निकल जाएगी। इसके अलावा अगर आपके शरीर पर किसी भी तरह का इन्फेक्शन है, बॉडी के अंदर कोई इन्फेक्शन है तो उसमें आपको लाभ मिलेगा। खून की खराबी दूर होगी और भी बहुत सारे फायदे इससे आपको मिलेंगे। कौन सी है चीज़, किस तरीके से इस्तेमाल करनी है, चलिए डिटेल में जानते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको बेहद पसंद आएगी। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक. मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त मधु, एक सर्टिफाइड Dietitian और एक नेचुरोपैथ। आज हम बात करने वाले हैं गोखरू के फ़ायदे के बारे में। इसके बारे में बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। अगर आप इसे सही तरीके से इस्तेमाल करें तो ये आयुर्वेद की चमत्कारी जड़ी बूटियों में से एक है। कैसे इस्तेमाल करना है, कितनी मात्रा में लेना है और किस किस समस्या के लिए कैसे ले सकते हैं, चलिए डिटेल में जानते हैं। आयुर्वेद के अंदर गोखरू जो है, इसका तना हो, इसका फल हो, इसकी पत्तियां हो, हर तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाता है और ये आपके शरीर के वात, पित्त और कफ तीनों दोषों को नियंत्रित करने के लिए सबसे अच्छी औषधियों में से एक मानी गई है। ये देखने में कैसे होते हैं, इसके लिए स्क्रीन पर आपको दिखा दिया गया है इमेज लगाकर, जिससे आसानी से आप इसकी पहचान कर सकें। गोखरू आपने छोटा वाला जो आता है वो इस्तेमाल करना है, इसे बोलते हैं छोटा गोखरू। ये छोटे होते हैं बीज के जैसे और कटीले होते हैं, इनके ऊपर कांटे दिए हुए होते हैं, इनकी विशेष पहचान होती है। इसके कई सारे नाम हैं, इसे गोक्षुरक, त्रिकंठ और गोखरू के नाम से मुख्यतः रूप से जाना जाता है। इसके अलावा और भी नामों की लिस्ट यहाँ स्क्रीन पर आप आसानी से देख सकते हैं। चलिए एक एक करके हम अब इसके फायदों के बारे में बात करेंगे। अगर आप बहुत लंबे समय से माइग्रेन या किसी भी तरह के सरदर्द की समस्या से परेशान हैं तो आपको बता दें कि इसका काढ़ा बना करके लेना आपके शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद है। मात्र 20 एम एल की मात्रा में अगर इसका काढ़ा बना करके लिया जाए तो यकीन मानिए ये आपके सरदर्द की समस्या को काफ़ी हद तक सिर्फ तीन दिनों में कम कर देता है। अगर आप बहुत लंबे समय से दमा, अस्थमा, साइनस की समस्या से परेशान हैं तो ऐसे में भी इसका पाउडर बना करके लेना, यानी कि गोखरू को पीस कर पाउडर बना करके लेना आपके शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। आप इसको जो है शहद के साथ ले सकते हैं या फिर गुनगुने पानी के साथ भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका काढ़ा कैसे बनाना है और इसके पाउडर को किस तरीके से बनाकर किस मात्रा में लेना है, ये वीडियो के एंड में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आप बहुत लंबे समय से अपच, गैस, एसिडिटी की समस्या से परेशान हैं, यानी कि पेट से संबंधित समस्याएं हैं आपको, आपका हाजमा खराब रहता है, तो ऐसे में भी इसका काढ़ा बना करके लेना आपके शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद है। इसका इस्तेमाल कैसे करना है, देखिए, जो पीपल होता है ना, पीपल के पत्ते को सुखाकर इसका पाउडर बना लें और पाँच ग्राम की मात्रा में ये पाउडर और साथ में दो ग्राम की मात्रा में आपने लेना होगा यहाँ पर गोखरू का पाउडर। दोनों को एक गिलास पानी के साथ पका लेना है धीमी आंच पर। जब ये लगभग चालीस एम एल रह जाए तो छान करके रात को सोने से पहले या सुबह खाली पेट अगर इसका सेवन किया जाए तो इससे आपको काफ़ी लाभ मिलते हैं। अगर आप मूत्र संबंधी समस्याओं से परेशान हैं, आपकी यूरिन में इन्फेक्शन है या रुक रुक कर आता है, उसमें जलन होती है, यानी कि बेसिकली किडनी में किसी तरह का इन्फेक्शन है जिसकी वजह से आपको यूरिन में इन्फेक्शन हो रहा है, तो ये किडनी को Detox करने, इन्फेक्शन को दूर करने, सूजन को कम करने के लिए बहुत फायदेमंद है। इसका इस्तेमाल कैसे करना है किडनी के इन्फेक्शन के लिए? आपने गोखरू की दस ग्राम की मात्रा में जड़ लेनी है और दस ही ग्राम की मात्रा में आपने चावल लेने हैं। जो भी आप घर में चावल बना करके खाते हैं वो चावल लेने हैं। दोनों को लेना है और इन्हें जो है डेढ़ गिलास पानी के साथ पका लेना है। जब ये पकते पकते 40 एम एल रह जाए तो तब आपने छान करके इसका सेवन करना है और लगातार तीन दिन तक करना है। तो इससे आपके शरीर में जितना भी यूरिन इन्फेक्शन है वो दूर हो जाता है, विषाक्तता दूर होती है बॉडी की और जितने भी टॉक्सिन्स हैं वो क्लियर हो जाते हैं। लेकिन आपको बता दें कि अगर किडनी में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन है जिसके लिए आप दवाइयाँ ले रहे हैं तो पहले अपने डॉक्टर की सलाह लें और उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करें। अगर आपको बहुत लंबे समय से पथरी की समस्या है, किडनी में बार बार पथरी होती रहती है, तो ऐसे में लगातार आठ दिन के लिए इस नुस्खे का इस्तेमाल कीजिएगा। आपने क्या करना है, गोखरू का पाउडर बना लेना है। इसको पीस कर इसका पाउडर बना लें छोटे गोखरू का, और आपने पाँच ग्राम ये पाउडर लेना है और इसमें थोड़ा सा शहद मिला लेना है। दोनों को मिक्स करके खा लीजिए और उसके बाद ऊपर से बकरी का दूध आपने पीना है। अगर आपको मिल जाता है शुद्ध देसी बकरी जो होती है उनका दूध आपने लेना है इसके ऊपर से बीस या तीस एम एल की मात्रा में। लगातार एक हफ्ते तक अगर आप ऐसा करते हैं तो यकीन मानिए आपकी पथरी की जो समस्या है वो जड़ से खत्म हो जाती है। अगर आप बहुत लंबे समय से जोड़ों के दर्द या घुटनों से कट-कट की आवाज़ आना या जोड़ों से कट-कट की आवाज़ आना, मांसपेशियों के दर्द की समस्या से परेशान हैं, तो ऐसे में गोखरू का काढ़ा बना करके लेना आपके शरीर के लिए बेहद फायदेमंद है। इसका काढ़ा कैसे बनाना है जोड़ों के दर्द के लिए, आपने पाँच ग्राम की मात्रा में गोखरू लेना है और साथ में आपने जो है पाँच ही ग्राम की मात्रा में यानी कि समान मात्रा में सूंठ लेनी है, जिसे सूखा अदरक या ड्राई जिंजर पाउडर भी कहते हैं। इन दोनों चीज़ों को आपने दो गिलास पानी के साथ पकाना है। जब ये पानी पकते पकते लगभग 50 या 60 एम एल रह जाए तो छान करके रात को सोने से पहले अगर इसका सेवन एकदम ऐसे सिप सिप करके आप लेते हैं, जैसे कि आप कह सकते हैं चाय पीते हैं, उस तरीके से अगर इस काढ़े को लिया जाता है तो ये जोड़ों के दर्द में आपको काफ़ी आराम देता है। अगर आप बहुत लंबे समय से बुखार की समस्या से परेशान हैं, हड्डियों का बुखार हो या किसी भी तरह का बुखार आपको आ रहा है, तो ऐसे में लगातार चार या पाँच दिन तक इसका सेवन करने से आपको बहुत लाभ मिलते हैं। कैसे करना है सेवन? बहुत आसानी से इसका पंचांग यानी कि गोखरू का पंचांग आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर या ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएगा। आपने क्या करना है, इसका पाँच ग्राम की मात्रा में जो पंचांग है उसको लेना है और उसे एक गिलास पानी के साथ पका लेना है। जब ये पकते पकते लगभग तीस एम एल रह जाए तो छान करके गुनगुना होने पर थोड़ा शहद मिला करके और थोड़ा तुलसी का रस मिला करके अगर इसमें लिया जाए तो ये आपको बहुत लाभ देता है। आपकी जो हड्डियों के बुखार की समस्या है उसमें आपको काफ़ी लाभ मिलेंगे, ये समस्या आपकी जड़ से खत्म हो जाती है। अगर आपके खून में बहुत ज़्यादा गर्मी है या फिर खून खराबी की समस्या है तो ऐसे में भी इसका इस्तेमाल आपके शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद है। इसके लिए आपने पाँच ग्राम की मात्रा में गोखरू का पाउडर लेना है और साथ में 250 ml आपने दूध लेना है। दूध के अंदर इस पाउडर को डाल करके आप उबाल लीजिए और इसे रात को सोने से पहले अगर आप लेते हैं लगातार एक हफ्ते तक तो इससे खून की खराबी की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाती है। अगर हम इसकी मात्रा की बात करें तो तीन से छः ग्राम की मात्रा में आप इसका पाउडर ले सकते हैं और तीस से चालीस एम एल की मात्रा में या मैक्सिमम पचास एम एल तक आप इसका काढ़ा ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसके पंचांग का इस्तेमाल कर रहे हैं तो पंचांग का काढ़ा भी आप चालीस एम एल तक ले सकते हैं। अगर आपको इसको पीने के बाद पेट में जलन या फिर किसी तरह का दर्द या अनईजीनेस फील हो तो आप इसके काढ़े को तुरंत बंद कर दें। अगर आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि पहले से आप कोई दवाइयाँ ना ले रही हों। अगर दवाइयाँ ले रही हैं तो पहले अपने डॉक्टर की सलाह लें। इसका काढ़ा जब आप बनाते हैं तो हमेशा इसे खुला बनाना है, ढककर नहीं बनाना है और इसे जो है बिल्कुल धीमी आंच पर बनाना है। काढ़ा बनाने का सिंपल तरीका है, एक गिलास पानी में आप इसको पाँच ग्राम की मात्रा में डालें, सूखा यानी कि छोटा गोखरू, और उसके बाद आप इसे तब तक उबालें जब तक ये तीस या चालीस एम एल ना रह जाए। इसका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपके यूरिन इन्फेक्शन, अगर खून की खराबी है तो वो समस्या दूर होती है। इसके अलावा पथरी की समस्या दूर होती है, जोड़ों का दर्द दूर होता है, शरीर का ब्लॉकेज खुलता है, अपच की समस्या दूर होती है और भी बहुत सारे लाभ आपको मिलते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको काम की लगी होगी। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं और आपको ये बेनिफिट्स देता है तो अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना बहुत ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.